Hey kids, welcome back to Magnet Brains. This is Khushi Bhatnagar and today we are going to do our new chapter, chapter 10. हम chapter 9 तक full complete कर चुके हैं। अब हम chapter 10 करने जा रहे हैं जिसका नाम क्या है? Wall tell stories. So walls tell stories. Walls यानी walls यानी yes, walls यानी दीवारें। बट दीवारें कैसे स्टोरी बना बताती हैं? सो, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि एक वॉल कैसे एक स्टोरी हमें बता सकती है, कैसे एक स्टोरी हमें सुना सकती है एक वॉल। सो वॉल्स हमें डिफरेंट स्टोरी सुना सकती है। How how by just looking at the walls and seeing what are the beautiful things on the walls. क्या क्या सुंदर सुंदर चीज़ें हैं वॉल्स पे, और आज की वॉल्स में और तब की वॉल्स में, तब मतलब बहुत पुराने टाइम की वॉल्स में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। सो, हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में अगर कुछ जानना हो, हिस्ट्री यानी पुरानी चीज़ों के बारे में, जब किंग्स क्वींस वगैरह थे इस आ, इस कंट्री में, उस टाइम के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो तब की वॉल्स कुछ अलग ही थी। तो उनके थ्रू हम एक स्टोरी रीड करने वाले हैं जिससे हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में कुछ किंग्स एंड क्वींस के बारे में पता चलेगा कि उस टाइम के लोग कैसे थे, उस टाइम के लोग कैसे बात करते थे, उस टाइम के लोग कैसे रहते थे, उस टाइम के घर कैसे हुआ करते थे, उस टाइम कैसे फाइट्स होती थी, किन रीजंस पे फाइट्स होती थी, ये सभी कुछ हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। So it's going to be a very interesting chapter for you all. Okay, so kids, हम स्टार्ट करते हैं हमारी story walls tells a story. So in this chapter हम सबसे पहले पढ़ेंगे to reach Golconda. So Golconda, Golconda क्या है? Golconda एक जगह है। Okay, as you can see in this picture, यहाँ पे जो है वो एक जगह है जिसका नाम है Golconda. अब Golconda कहाँ पे है और वो क्यों उसका नाम ऐसे Golconda रखा गया है, तो यही तो हम स्टोरी में रीड करेंगे कि क्यों उस जगह को हम Golconda कहते हैं। So at last we reached Golconda. We were glad that Didi was with us. Didi studied history and we enjoy visiting different places with her. So at last वो कहाँ पहुँचे? Golconda पहुँचे। Golconda एक फोर्ट है। Golconda क्या है? Golconda एक फोर्ट है। फोर्ट यानी क्या होता है? फोर्ट यानी किला। ओके, सो Golconda जो है वो एक फोर्ट है यानी किला है, किसी राजा का किला है जिसका नाम है Golconda. सो फाइनली जो बच्चे थे वो Golconda विजिट कर चुके थे, मतलब पहुंच चुके थे, और उनके साथ कौन थी? एक दीदी थी। दीदी को हिस्ट्री के बारे में काफ़ी सारी नॉलेज थी, तो जैसे ही वो लोग कुछ नई चीज़ देखते तो दीदी वुड एक्सप्लेन देम कि ये क्यों है, ये क्या है, सब कुछ उन्हें एक्सप्लेन करती है about the history. Similarly I am going to explain you about the history. तो वैसे ही उनकी जो दीदी थी वो भी उनको हिस्ट्री के बारे में एक्सप्लेन करती थी। सो स्टोरी स्टार्ट होती है, तो जो बच्चे हैं उनका नाम है, first one is Shailaja, Shridhar, Kalyani, सो, ये क्या है, कुछ सम ऑफ द किड्स जो वहाँ पे हैं, जो आपके बराबर के किड्स हैं, वो एक नए फोर्ट किले में गए। जब हम भी कहीं घूमने जाते हैं, न्यू न्यू प्लेसेस विजिट करते हैं, तो हमें काफ़ी ज़्यादा क्यूरीज होती है, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं दिमाग में कि ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है। पुरानी चीज़ें देखते हैं तो वी डोंट नो ना कि why these things are like this, ऐसी क्यों है ये चीज़ें। सो, हमारे दिमाग में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं रिलेटेड टू दैट कि ऐसा क्यों हो रहा है। So similarly in this story also kids are very kids have very much questions, queries कि ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है। So they will ask to दीदी कि ऐसा क्यों हो रहा है। So दीदी will answer all the question. Okay, so first of all Shailaja, Shailaja क्या कहती है, my goodness this fort, this fort is so huge, कि कितना बड़ा है ये फोर्ट। फिर श्रीधर कहता है and see at what a height it is built, कितनी हाइट पे, मतलब उस फोर्ट की काफ़ी ज़्यादा हाइट होती है, बहुत ऊंचा होता है। सो किड्स, श्रीधर क्या बोलता है कि कितनी ज़्यादा हाइट पे ये बना हुआ है। Next Kalyani, just look, have you ever seen such a huge gate. So Kalyani ने क्या बोला, कभी हमने इतना ह्यूज गेट, एंट्रेंस में बहुत ह्यूज गेट्स होते हैं फोर्ट्स में, क्यों? क्योंकि हमने कभी राजा महाराजाओं का महल नहीं देखा, महल is like a fort. So वो लोग बहुत ऊंचे ऊंचे गेट्स होते हैं उनके एंटर करने के लिए। सो, और वो कहते हैं just look, have you ever seen such a huge gate, क्या कभी ऐसा ह्यूज गेट आपने देखा है? सो शैलजा कहती है it must be very heavy, I wonder how many people would be needed to open and close this gate. So Shailaja क्या कहती है कि आई वंडर्ड कि कैसे इसको ओपन एंड क्लोज किया जाता होगा, कितना हैवी है और कितना बड़ा है ये गेट। सो, बहुत सारे लोग लगते होंगे इसको खोलने के लिए और इसको बंद करने के लिए। सो, ऐसे क्या कन्वर्सेशन चल रही थी, आपस में बात कर रहे थे, kids are talking to each other about the fort, कि फोर्ट कितना ब्यूटीफुल है, कितना बड़ा है, कितनी ज़्यादा हाइट है, इसका गेट कितना बड़ा है, ऐसे हम आपस में बात करते हैं ना when we visit a new place. तो सिमिलरली सारे किड्स क्या थे, आपस में बात कर रहे थे। Okay, then Kalyani, look at these sharp iron spokes, I wonder why they were made. Shailja, look at these thick walls too. So Kalyani क्या बोलती है, Kalyani is also a kid. So Kalyani बोलती है look at these sharp iron spokes, I wonder why were made. ऐसे आयरन स्पोक्स यानी लोहे के जो शार्प आयरन स्पोक्स लगे हुए थे around the gate, around the walls. क्यों? उसने पूछा वाई आई वंडर क्यों ऐसा है, जिससे कोई भी हमारे जो फोर्ट है उसमें कोई भी गलत तरीके से घुस ना पाए, इसलिए वो लोग क्या लगाते हैं, आयरन स्पोक्स लगाते हैं। फिर Shailaja, look at these thick walls too. Shailaja ने क्या बोला कि यहाँ पे थिक वॉल्स भी हैं, मतलब बहुत ज़्यादा वॉल्स जो हैं वो बहुत मोटी हैं, थिक हैं, कोई ऐसे तोड़ के नहीं आ सकता।
Sridhar, I have never seen such a thick walls. मैंने कभी इतनी थिक वॉल्स नहीं देखी हैं। Then Kalyani said, at some places a part of the wall comes out in round shape. I wondered why. So जो उन्होंने बोला कि कुछ वॉल्स हैं जैसे राउंड शेप में बनी हुई हैं। I don't know why, but कुछ वॉल्स हैं फोर्ट की जो ऐसे राउंड शेप में बनी हुई हैं, पता नहीं क्यों। सो किड्स, वो लोग क्या आपस में बात कर रहे हैं? All the children are talking about the fort. उन्हें नई नई चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि कहीं आयरन स्पोक्स हैं, कहीं वॉल जो है बहुत थिक, बहुत मोटी वॉल है, और कहीं पे उनने देखा कि जो वॉल है वो किस शेप में है, ऐसे राउंड शेप में है। तो ये सब क्यों है? ये सब है सिक्योरिटी पर्पस के लिए। सिक्योरिटी मीन्स ऑफ कोर्स एक फोर्ट है, फोर्ट के अंदर किंग है, सो उन लोगों को सिक्योरिटी भी टाइट रखनी पड़ती है कि कोई भी दुश्मन अंदर ना आ पाए, राइट, कोई भी एनिमी हमारा अंदर ना घुस पाए, इसलिए आयरन स्पोक्स लगाते हैं जिससे शार्प रहते हैं वो काफ़ी, तो कोई भी अंदर नहीं एंटर कर सकता without the permission. Similarly thick walls भी इसलिए होती है कि कोई हमला करे तो थिक वॉल्स जो है वो हमें सेव कर सके, राइट। कोई कुछ भी फेंके, कुछ भी हमला हो हमारे फोर्ट पे, तो वो थिक वॉल्स जो है वो हमें बचा सके क्योंकि वो बहुत मोटी हैं। Then why these walls are in round shape, ये राउंड शेप में क्यों होती हैं? सो उसका एक रीज़न है। उस टाइम पे हमारे पास वो नहीं हो सकते थे बाइनोकुलर्स। बाइनोकुलर्स क्या होते हैं? जो जिससे हम दूर तक देख सकते हैं, वो सब नहीं होते थे। बट जो राउंड वॉल्स होती हैं ना, वो हमें डिस्टेंस तक देखने के लिए हेल्प करती हैं। क्या क्या हेल्प करती है? जब हम राउंड वॉल्स से देखते हैं तो हमें दूर तक का देखने में हेल्प होती है। वो सब टेक्निक्स कौन निकालते थे? पहले के लोग निकालते थे, पहले के इंजीनियर्स जो ये बिल्ड करते थे वो लोग ये टेक्निक्स निकालते थे कि कैसे राजा के लिए वो हेल्पफुल हो सके। So are you understood about this कि क्यों ऐसा था, राउंड वॉल्स क्यों थी, शार्प आयरन स्पोक्स क्यों थे एंड थिक वॉल्स क्यों थी। ओके, सो इन कारणों से वो जो था हमारा फोर्ट वो इस तरह से बिल्ट था। Okay, then Sridhar, then Kalyani, at some places a part of the wall comes out in a round shape. I wonder why. Again वही राउंड शेप में क्यों थी? जिससे हम दूर का देख सके, डिस्टेंस तक का देखने के लिए हमें हेल्प करती थी। नेक्स्ट दीदी, these are called bastions. See, these are even higher than the walls. The outer wall of this fort has 87 bastions, thick to thick walls, a huge gate and so many bastions, so many ways to ensure security. So as I told you कि ये सारी चीज़ें क्यों हैं, ये सारी चीज़ें हैं सिक्योरिटी के लिए। और जो राउंड वॉल है उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं बेस्टियंस। क्या कहते हैं? राउंड वॉल्स को हम कहते हैं बेस्टियंस। वो हेल्प करती है हमें दूर तक का देखने के लिए। वो काफ़ी हाइट पे भी बनी रहती हैं, जिससे कि हम हाइट पे जाके वहाँ से देखें तो हमें डिस्टेंस प्लेसेस का देख सके, चीज़ की कोई आ रहा है हमारी तरफ, कुछ भी हो तो हम देख सकें उस वॉल के थ्रू। सो इसलिए ये सारी जो है ये बिल्ट होती हैं। Are you able to understand? So ये कुछ जो चीज़ें हैं वो किस लिए हैं? सिक्योरिटी के लिए, कि कोई हम पे हमला करे, so we are ready for it. Okay, Okay, now next, next some of the questions are there जो we will discuss related to the your thing जो अभी हमें हमने पढ़ा है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस एंड आंसर्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे। So question number 1 is why were bastions made in the fort wall? Fort wall पे बेस्टियंस क्यों मेड होते हैं? तो answer is they were made to ensure security of the wall. As I told you क्यों होते हैं? क्योंकि सिक्योरिटी पर्पस के लिए होते हैं। So answer is they were made to ensure security of the fort. क्यों होते हैं? क्योंकि जिससे सिक्योरिटी बनी रहे फोर्ट की। Okay, so for the purpose of security, right? Now next, next is why were big holes made in them? उनके बीच में बहुत सारे होल्स बने होते हैं। सो, अगर यहाँ पे कहीं पे पिक्चर होगी ये like this, as you can see, यहाँ पे काफ़ी सारे होल्स बने हैं। This is in your book also, आपकी बुक में भी आपको ये पिक्चर देखने को मिलेगी। सो, इसमें क्या होता है, काफ़ी सारे होल्स बने होते हैं। होल्स यानी छोटे-छोटे सर्कल्स में जगह खाली होती है। क्यों? जिससे एज आई टोल्ड यू हम डिस्टेंस प्लेसेस का उसमें से झाँक के देख सकें कि कौन आ रहा है कोई नहीं आ रहा, दूर तक का दिखता है। So the answer is, answer is big holes were made in them to increase the viewing area. Soldiers could look through these holes and could keep a better vigilance. So हाँ, क्यों होते हैं? एज आई टोल्ड यू, क्योंकि हम डिस्टेंस प्लेसेस का देख सकें, तो increase the viewing area, viewing area यानी हम इंक्रीज कर सकें दूर तक का देखने के एरिया, हम ज़्यादा एरिया देख सकें, इसलिए वो होल्स बने होते हैं, जिससे जो हमारे सोल्जर्स होते हैं जिन्हें फाइट करना होता है वो उससे देखते रहते हैं कि कोई एनिमी, कोई दुश्मन हमारा आ तो नहीं रहा दूर से, तो दूर से ही दिख जाए। सो वो होल जो है वो दूर की चीज़ें देखने में हमारी हेल्प करते हैं। So answer is big holes were made in them to increase the viewing area. Soldiers could look through these holes and could keep a better vision. Okay, so are you clear? Now next. Next question is, what difference would be there if you were to look from a straight flat wall or the bastions at a height? How would these soldiers find peeping from the holes in the bastions useful who attacking? So क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो? वो पूछ रहे हैं कि what difference would be there if you were to look from a straight flat wall. So अगर आप एक फ्लैट वॉल बना दें, ओके, और उसमें होल कर दें और उसमें से आप देख रहे हो, और अगर हम वही राउंड वॉल बनाएं और उसमें होल कर दें और उसमें से आप देख रहे हो, तो क्या डिफरेंस है दोनों में, ये पूछ रहे हैं। And how would the soldier find peeping from the holes in the bastions useful in attacking, और वो कैसे वो होल्स जो हैं जो बेस्टियंस में होते हैं, जो राउंड वॉल में होते हैं, वो हेल्प करते हैं सोल्जर की, किस लिए, अटैकिंग के टाइम के, के लिए उनकी हेल्प करते हैं।
So how this is useful in attacking? Attack means जब फाइट होती है, जब वॉर होता है, तब वो कैसे हेल्पफुल होते हैं, और फ्लैट वॉल में और राउंड वॉल में क्या डिफरेंस है। So answer is bastion ensure better safety of the soldier. It also provide a better vantage point from where a larger area could be seen and it would not have been possible from a flat wall. So safety के लिए बेस्टियन बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, सेफ्टी करते हैं वो सोल्जर की। वहाँ पे थिक वॉल्स भी होती हैं जो सोल्जर्स को बचा लेती हैं। एंड नेक्स्ट सेम जो हमारा एरिया है हम ऊपर से ज़्यादा अच्छे से देख पाते हैं राउंड वॉल के थ्रू, वो हम फ्लैट वॉल में नहीं देख सकते, राउंड वॉल में ही हम देख पाते हैं ज़्यादा अच्छे से दूर का एरिया, यानी कि area at the distant place. Are you able to understand? Okay, then next हमारी जो स्टोरी है वो वापस से कंटिन्यू होती है। We have already complete the story, half of the story और उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स। अब जो रिमेनिंग स्टोरी है वो हम कंटिन्यू रीडिंग करते हैं। Okay, so story is what did we find inside the fort. अब वो लोग इनसाइड द फोर्ट एंटर कर चुके हैं, जो हमारा फोर्ट है उसके इनसाइड वो एंटर कर चुके हैं। सो, क्या उनने देखा inside the fort? So Shailaja, Shailaja ने बोला I wonder how this fort would be, do you think the king build the fort so that he could live here? So Shailaja बोलती है आई वंडर कितना पुराना होगा ये फोर्ट, कितना पुराना बना होगा, और I wonder do you think कि किंग इसमें रहते होंगे, कितना पुराना है फोर्ट, क्या किंग इसमें रहते होंगे? So Kalyani, it was written outside कि Qutb Shahi sultans ruled here one after another from 1518 to 1687। So Kalyani ने क्या बोला कि मैंने पढ़ा था, बाहर लिखा हुआ था कि कुतुब शाही सुल्तान्स, तो जो कुतुब शाही सुल्तान्स थे वो यहाँ पे रहे थे, उनने रूल किया था कब से कब तक, 1518 से लेके 1687 तक, यानी सो मेनी इयर्स उनने क्या किया, रूल किया था यहाँ पे, राइट। नेक्स्ट दीदी, much before that in 1200 this fort was made of mud and different rulers lived here. और इससे भी पहले जो फोर्ट था वो मिट्टी का बना हुआ था, अभी तो काफ़ी अच्छा बना हुआ है, तब मिट्टी का बना हुआ था और काफ़ी सारे किंग्स ने और रूलर्स ने यहाँ पे रूल किया था। Okay, Shailaja, oh look this board has a map of the fort. Shailaja ने क्या बोला, देखो देखो यहाँ पे फोर्ट का मैप भी है। व्हाट इज मैप? मैप जहाँ पे आपको हर एरिया लोकेटेड होगा कि ये साइड जाओगे तो आप, अगर इस साइड जाओगे फोर्ट के तो आपको ये मिलेगा, इस साइड जाओगे फोर्ट के तो in the left you get the something of the fort, in the right you get another thing of the fort. So इस तरह से मैप में डायरेक्शन थी कि कैसे कैसे आपको मैप में कहाँ कहाँ कौन सी चीज़ें मिलेंगी, वो मैप में लिखा हुआ था। तो शैलजा ने कहा, क्या कहा, ओ look this board has a map of the fort, यहाँ पे तो फोर्ट का मैप गिवन है। ओके, then afterwards श्रीधर, श्रीधर ने कहा this map shows so many gardens, fields and factories. See there are many places also inside the fort. So उनने क्या देखा, श्रीधर ने कहा मैप में बहुत सारे गार्डन्स दिख रहे हैं, फील्ड्स दिख रही हैं, बहुत सारी फैक्ट्रीज दिख रही हैं, तो काफ़ी कुछ इनसाइड द फोर्ट भी है। सो शैलजा ने कहा that means that not only the sultan but many other people like farmers and workers must also have been living here. So Shailaja ने कहा नहीं, ना कि सिर्फ किंग, यहाँ पे, यहाँ पे फार्मर्स, यहाँ पे वर्कर्स, काफ़ी सारे लोग यहाँ पे रह चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे अंदर फैक्ट्री है, यहाँ पे फील्ड है, तो फार्मर्स भी होंगे, वर्कर्स भी होंगे, सब लोग इस फोर्ट में रहते होंगे, राइट। कल्याणी ने क्या कहा, it must have been a complete town, ये एक पूरे कंप्लीट सिटी, कंप्लीट टाउन जैसा है ये फोर्ट तो, राइट, क्योंकि इसके अंदर सब कुछ है, गार्डन्स हैं, फील्ड्स हैं, वर्कर्स भी रहते हैं और हमारे फार्मर्स भी रहते हैं, तो किंग भी रहती है, तो किंग की प्रजा भी रहती है, तो everybody lived here, so it's like a town. Okay, then next the sultan's palace. अब हम सुल्तान का पैलेस कैसा था वो, वो लोग वहाँ पहुँच गए and we are going to read about sultan's palace. So सुल्तान का पैलेस कैसा था, दीज श्रीधर ने कहा these steps seem to go on and on, ये जो स्टेप्स हैं तो चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। फिर Shailaja, even in those days they used to have a buildings with two floors. और आ, तब के टाइम पे भी इतने सालों पहले, मतलब हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स बैक, सौ साल पहले की भी बात है ये, और तब भी, तब भी क्या होता था कि टू फ्लोर्स के तो घर होते ही थे। सो उस टाइम पे भी दो फ्लोर्स थे। Kalyani, now the building is in ruin, but one can imagine that earlier there were many big halls and rooms here. Kalyani ने कहा अब तो काफ़ी ज़्यादा बिल्डिंग जो है पुरानी हो चुकी है, but I can see and कोई भी इमेजिन कर सकता है यहाँ पे बहुत बड़े बड़े रूम्स हुआ करते थे, बहुत बड़े बड़े हॉल्स हुआ करते थे, because fort is so big. So वहाँ पे बहुत big big rooms, big halls, everything was so big there. Okay, then Shridhar said look at this beautiful carving on the walls, it is so fine. So उन्होंने क्या बोला, जो वॉल्स पे हैं उस पर कार्विंग्स, बहुत ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल कार्विंग्स की हुई हैं, सुंदर सुंदर चीज़ों की ड्राइंग होती है वॉल्स पे, उन्हें कहते हैं कार्विंग्स। तो जो वॉल्स थी उन पे बहुत सुंदर ब्यूटीफुल कार्विंग्स की हुई थी और बहुत अच्छी लग रही थी। Then Kalyani said we also something, we also saw something like a fountain one of the roof. What is fountain? You see like फव्वारा, many a times जो फाउंटेन होता है उसमें the water comes like this and it looks so beautiful. तो उस फोर्ट पे वाटर कहाँ था, फाउंटेन कहाँ था, फाउंटेन था ऑन द रूफ, यानी कि छत पे।
जो फोर्ट थी उसकी छत पे फाउंटेन था। हमने आज तक किसी की भी छत पे फाउंटेन नहीं देखा। एम आई राइट? हमने कभी नहीं देखा। हमने on the ground, on the gardens, on the pools, on the lakes हमने फाउंटेन्स देखे, बट कभी किसी की छत पे हमने फाउंटेन नहीं देखा। पर वहाँ पे उस फोर्ट पे जो था वो रूफ पे यानी छत पे जो था वो फाउंटेन था। दीदी, yes, there were many big tanks and fountains here. They used to be full of water. So दीदी ने क्या कहा कि हाँ यहाँ पे काफ़ी सारे टैंक्स हैं, काफ़ी सारे फाउंटेन्स हैं जो हमेशा फुल ऑफ वाटर रहते हैं, भरपूर पानी रहता है वहाँ पे, right. Now next, next is wow what an engineering. अब हमने सोचा एक कॉलम दिया हुआ है आपकी बुक में जिसके बारे में what wow what an engineering, यानी उसके टाइम के जो बिल्डिंग बिल्ट हुई हैं, जो दिमाग लगाया इंजीनियर्स ने और जितने सुंदर सुंदर फोर्ट बनाए हैं, इंजीनियर्स ही तो बिल्ड करते हैं हमारी बिल्डिंग्स वगैरह। सो जो इंजीनियर ने उस टाइम में बिल्ड किया है इतने साल पहले, और जिस तरह से ब्यूटीफुली उसे बिल्ड किया है, अपना ब्रेन बहुत ज़्यादा अच्छे से यूज़ किया है, तो हम उसकी बात अभी यहाँ पे करेंगे। Okay, so think even today when engineers design houses, sometimes there is a dampness in the walls. And here, so long ago, there were fountains on the terrace. The building must have been made with such a good understanding. So think, even today when engineer design houses, आज भी सारे हाउसेस कौन डिज़ाइन करते हैं? हमारे इंजीनियर्स ही हाउसेस डिज़ाइन करते हैं हमारे। फिर भी समटाइम्स जो है वॉल्स जो है ख़राब हो जाती हैं, वहाँ पे पानी आने लगता है लाइक this. बट उस टाइम पे इतने साल पहले एक फाउंटेन डिज़ाइन किया गया टेरेस पे, यानी छत पे एक फाउंटेन डिज़ाइन किया गया और उसका जो वाटर था वो किसी वॉल पे इफेक्ट नहीं किया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। बहुत ब्यूटीफुली जो था वो फाउंटेन वहाँ डिज़ाइन किया गया ऑन द टेरेस, जो आजकल हम कहीं नहीं देखते। सो थिंक कितना ज़्यादा ब्रेन यूज़ किया होगा, कितने अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ उनने वो चीज़ डिज़ाइन की गई है। If we think how the people lived 500 years ago, so many questions come to our mind. For example, how was water lifted to such a height? Can you guess how? So, इतने साल 500 years back कैसे लोग रहा करते थे, हमें सारे क्वेश्चंस आते हैं दिमाग में कि उस टाइम पे क्या-क्या करते थे, कैसे रहते थे। सिमिलरली एक क्वेश्चन ये भी आता है कि इतनी टेरेस पे फाउंटेन तो बना दिया, पर वहाँ पानी कैसे जाता होगा, राइट? ये क्वेश्चन आया कि नहीं आपके दिमाग में? सो, ये जो क्वेश्चन है that comes in our mind when we think that the terrace पे there is a fountain on the terrace, how water goes there, कैसे पानी जाता होगा? So this question comes to our mind कि how this is possible. So next is सो उससे रिलेटेड हम क्वेश्चन एंड आंसर्स डिस्कस करते हैं कि how is it possible. Okay, so first question is how would the fountains have worked? कैसे फाउंटेन्स वर्क करते हैं? So fountains would have got water supply from a large reservoir. So यहाँ पे जो फाउंटेन है वहाँ पे हम पानी को बहुत ज़्यादा एक जगह पे कलेक्ट कर लेते हैं। वाटर को वहाँ कलेक्ट करने के बाद हम वहाँ से जो वाटर है वो फाउंटेन तक पहुँचाते हैं। So answer is fountains would have got water supply from a large reservoir, मतलब वाटर जो कलेक्ट कर लेते हैं वहाँ तक हम वाटर को पहुँचाते हैं from the fountains. Okay, then next question is, next question is what arrangements would have been made in the building for air and light? क्या अरेंजमेंट्स हैं एयर एंड लाइट आने के? उस टाइम पे लाइट्स तो होती नहीं थी, no tube lights, no bulbs, कुछ भी लाइट नहीं थी, ना ही हमारे घर में जो फैन, कूलर, एसी वगैरह है वो भी नहीं थे। सो, कैसे फोर्ट के अंदर जो लाइट्स थी, जो एयर थी, वो कैसे एंटर करती थी? So answer is large windows, doors and ventilators allowed natural sunlight to enter the building. These allow also allowed lot of fresh air to come in. So बहुत सारी लार्ज विंडोज बनाई जाती थी फोर्ट में एंड डोर्स थे बड़े-बड़े, वेंटिलेटर्स, uh, uh, वेंटिलेटर्स थे। वेंटिलेटर्स यानी कि जैसे कि छोटे-छोटे होल्स कर देते हैं हम हाउस में जहाँ से फ्रेश एयर और लाइट आए। सो वेंटिलेशन उसको कहते हैं। वो ही वेंटिलेटर्स थे जिससे नेचुरल लाइट यानी कि सनलाइट जो थी वो एंटर करती थी इन द फोर्ट एंड उसी के थ्रू हमारी फ्रेश एयर भी, जो नेचुरल फ्रेश एयर थी वो एंटर करती थी through the big windows, doors and ventilators. Okay, then next, next is look carefully at the picture of the beautiful carving on the wall. What kind of tools would have been used for such a fine carving? So जो मैंने बताया था बहुत ब्यूटीफुल सी ड्राइंग्स, बहुत अच्छी सी कार्विंग्स की हुई थी। कहाँ पे? वॉल्स पे। जो हमारी फोर्ट की वॉल्स थी उन्हें बहुत अच्छे से ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया था, बहुत अच्छे से उस पर कार्विंग की थी। सो, वो कार्विंग जो की थी वो कैसे की थी, किन टूल्स का, किन इक्विपमेंट्स का यूज़ किया था वो कार्विंग्स करने के लिए। अब वो ड्राइंग है तो हम ऐसा थोड़ी कि पेन से ड्रॉ कर देंगे वॉल पे हो गई कार्विंग्स, नो, हम वॉल से ही बनाते थे। सो, जो टूल्स यूज होते थे, these tools are, these carvings would have been made using chisel and hammer which were made of iron. So iron का हैमर एंड चिसल के थ्रू क्या होती थी, वो कार्विंग होती थी। So as you can see in the picture, this is the hammer and this is the chisel, जिस इन दोनों के थ्रू वो कार्विंग की जाती थी, कार्विंग की जाती थी। ओके, सो ये दो इक्विपमेंट हैं, as you can see the picture, जिनके थ्रू कार्विंग की जाती थी। Okay, Okay, next question. We still do not have any electricity at many places in our country. आज भी हमारी कंट्री में काफ़ी सारी जगह इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, छोटे-छोटे विलेजेस हैं जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। Even at a places which do have electricity, imagine what would happen if there was no electricity for 1 week. What are things that would be difficult to manage without it? So, आज भी बहुत छोटे-छोटे विलेजेस हैं जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम है, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। So even at places which do have electricity, imagine, और आज हमारे सबके घर में इलेक्ट्रिसिटी है, राइट? हम सबके हाउसेस में इलेक्ट्रिसिटी है, बट इमेजिन करो कि अगर कभी एक वीक के लिए यानी फुल 7 डेज के लिए इलेक्ट्रिसिटी गुम हो जाए, इलेक्ट्रिसिटी आए ना, तो क्या क्या डिफ़िकल्टीज होंगी जो हमें फेस करनी पड़ेगी, हमें मैनेज करनी पड़ेगी। सो, हम बहुत सारी डिफ़िकल्टीज होंगी जो हमें मैनेज करनी पड़ेगी, क्योंकि आजकल के टाइम पे हमारे लिए इलेक्ट्रिसिटी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हम तो विदाउट फैन बैठ सकते हैं? No, we cannot even sit without phone, without laptop, without computers, without televisions. So everything will be goes on electricity. So कैसे रहेंगे हम without electricity? So answer is, if there is no electricity in our place, we would not be able to use electrical appliances such as computer, mixer, television, etc. We are not able to use all these things if we do not have electricity. In other words, life will comes to an to a standstill. मतलब लाइफ कैसी हो जाएगी, बिल्कुल हम एक जगह खड़े हो जाएंगे and we are not able to move our life, right? हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगी तो। Okay, okay, so this is it. हमारा अभी जो टॉपिक है जो कि था, हमने किसके बारे में पढ़ा, हमने एक फोर्ट के बारे में पढ़ा। जो फोर्ट है उसमें ब्यूटीफुल कार्विंग्स हैं उनकी वॉल्स पे, जो वॉल्स हैं वो कुछ सिक्योरिटी पर्पस के लिए थिक वॉल्स बनाई गई हैं, और हमारे जो गेट्स हैं वो बहुत ही ह्यूज गेट्स हैं वॉल्स के, जिससे हमारा जो, जो एनिमीज़ हैं जो हम पे अटैक करने वाले हैं वो एकदम से हमारे सोल्जर्स पे अटैक ना कर पाएँ, इसलिए वॉल्स जो हैं वो बहुत बिग हैं और गेट्स भी बहुत बिग हैं। एक राउंड वॉल भी होती है जो हमें दूर तक का देखने में हेल्प करती है, उसके बीच में जो होल्स होते हैं उनकी हेल्प से, राइट। हमने, हमने सुल्तान के पैलेस के बारे में पढ़ा कि वहाँ बड़ी-बड़ी विंडोज़ होती हैं, डोर्स होते हैं, जिससे लाइट एंड एयर उनके थ्रू एंटर कर पाए। सो, हमने काफ़ी कुछ रीड कर लिया है फोर्ट के बारे में, और कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स जो आपकी बुक में in the between of the chapter यहाँ तक गिवन है वो भी सबको डिस्कस कर लिए हैं। I will continue this chapter in the next video. अभी चैप्टर रिमेनिंग है, अभी फोर्ट के बारे में काफ़ी कुछ और नॉलेज गेन करना बाकी है। So I will come with again with the next video. Till then you have to watch more videos on Magnet Brains, because Magnet Brains provide free education. Thank you.